बारत और न्यूजिलेंड के वीच खेला जा रहा पहला टी-20 मुकाबला बहुत रुमान चक बीत रहा है जिए आपको बता दें कि टीम इंडिया ने यहाँ पर न्यूजिलेंड को पहले बल्लेबाजी कार्ने होता दिया टॉस जीतने के बाद जिसके बाद भारत ने पहले ही विक्ट पहले ही ओवर में पहला विक्ट हासिल किया लेकिन इसके बाद मार्टिन गटिल और मार्क Шैपमेन की बीच जबरदस साजय दारी भी चैपमेन 50 गितों में 63 फरंट बनाकर अब रवी चंदन अश्विन का शिकार बने चौदवे ओर की दूसरी गेर पर अश्विन ने सीधा एक कैरम बॉल डाली उस कैरम बॉल को बेर नहीं पाए मार्क चैपमेन और सीधा बॉल्ड हो गए वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर टीम इडिया को दूसरी सफलता मिली है जिस विकेट की तलाश बारती टीम को थी वो विकेट मारत ने हासिल किया है चैपमेन जो की काफी डेंजरस दिखाई दे रहे थे लगा कि शायद एक बड़ा शॉट वो खेल जाएंगे लेकिन वो यहाँ पर आउट हुए बारती टीम गोश सफलता दिलाई है बहुत जबरदर्ट यहाँ पर गेंदबाजी रवी चंदन अश्विन की देखने को बिली है कि अब टीम इंडिया यहाँ पर किस तरीके का प्रदर्शन करती है क्योंकि भारती टीम को यहाँ पर जल से जल न्यूजिलेंड को बड़ा स्कोर बनाने से रोकना है A&P टाइमस के रिपाँ